मैं अध्यक्षीय उद्बोधन के लिए प्रोफेसर Malini Awasthi जी को आमंत्रित करता हूँ कि मैडम आएँ और आज के इस विषय पर अपना अध्यक्षीय उद्बोधन प्रस्तुत करें। प्रोफेसर Malini Awasthi जी।
इंडिक एकेडमी और भारत अध्ययन केंद्र के संयुक्त तत्वावधान में बाबा विश्वनाथ जी की धरती काशी में यहाँ उपस्थित सभी शिव भक्तों, सभी विद्वानों, सभी आदरणीयों को प्रणाम और नमन करते हुए आज हम सब लोगों के लिए बहुत आह्लाद का और सुख का क्षण है कि जिस धरती का कंकर कंकर शंकर है, वहाँ पर आज शिव तत्व पर वृहद वार्ता होगी। शिवत्व क्या है इसको समझने का एक सुंदर प्रयास अगले दो दिन की जो ये यहाँ पर संगोष्ठी है, उसमें भारतवर्ष के कोने-कोने से पधारे हुए सभी आदरणीय विद्वानों को सुनने का ये दुर्लभ अवसर है। इस अवसर पे यहाँ पर मेरे साथ मंच पर उपस्थित परम आदरणीय कह सकती हूँ कि इस पूरी इंडिक एकेडमी और आज के इस पूरे आयोजन, इस प्रकार के तमाम आयोजन जैसा कि अपने उद्बोधन में उन्होंने स्वयं बताया, डॉक्टर नागराज पातुरी जी, आपका विशेष अभिवादन करती हूँ। साथ ही साथ हमारे अत्यंत उत्साही और हमेशा सहयोग करने वाले rector BHU professor Vijay Kumar Shukla ji का अभिवादन करती हूँ, स्वागत करती हूँ। और पूरे भारत अध्ययन केंद्र को निरंतर गति प्रदान करने वाले समन्वयक भारत अध्ययन केंद्र आदरणीय प्रोफेसर सदाशिव द्विवेदी जी, साथ ही सभी यहाँ पर जितने भी लोग उपस्थित हैं, मैं तो स्वयं सुनने के आनंद में यहाँ दौड़ी चली आई हूँ और ये बड़ा विकट क्षण है जब अध्यक्षीय उद्बोधन के लिए अपने विद्वानों के बीच में मुझे यहाँ पर विराजमान कर दिया है। पहले तो मैं बताना चाहूँगी व्यक्तिगत तौर पे INDICA एकेडमी से मैं स्वयं जुड़ी रही हूँ। आभार योगिनी जी का, वो किसी न किसी बहाने मुझे जोड़ लेती हैं और मैंने दो या तीन बार आपके लिए ऑनलाइन अपने विचार को विभिन्न विषयों पे प्रकट किया है और इसलिए मैं INDICA के कार्यों से भली भांति परिचित हूँ। यही कहना चाहूँगी कि आज से पहले बेहतर समय कभी नहीं था। आज भारत की युवा पीढ़ी भारतीयता को, भारतीयता के तत्वों को समझने का आरंभ से एक उसकी एक चिंता दिखती है और प्रयास दिखता है। और इसमें आप लोगों का इतना सुंदर सार्थक आपके पूरे संकल्प हैं जिनसे मैं परिचित हूँ। इस बार आप भारत अध्ययन केंद्र में यात्रा में मैं उपस्थित नहीं हो पाई थी, इस बार इसीलिए उपस्थित हुई कि मैं भी सभी विद्वानों को सुन सकूँ और इस आनंद का अपने कुछ ज्ञान में वृद्धि कर सकूँ। जैसा कि डॉक्टर नागराज जी ने अभी यहाँ बताया कि हमारा क्षेत्र लोक का है, लोक की बहुत साधारण सहज परिभाषा है जो हम और आप हैं, जो जन है, और उस, उस लिहाज से देखें तो शिव भारत की प्राचीनतम अरण्य संस्कृति, आदम संस्कृति, जन संस्कृति के सबसे बड़े प्रतीक, सबसे बड़े अधिष्ठाता, सबसे बड़े देव हैं। और मैं भगवान शिव को इसी रूप में समझ पाई हूं कि मुझे लगता है कि भारत के जीवन संस्कृति के विभिन्न रहस्यों को समझने का एक समाधान एक व्यक्ति के रूप में, एक लीला के रूप में, एक पुंज के रूप में मनीषियों ने यदि सोचा विचारा तो वो शिव के रूप में उस समाधान को पाते हैं। और शायद इसीलिए कहा गया कि तम तत्वम न जानामि कीदृशोऽसि महेश्वर, यादृशोऽसि महादेवाय तादृशाय नमो नमः। जिस रूप में है, जैसे हैं, उसी रूप में नमन है, उसी रूप को प्रणाम करती हूँ, उसी रूप को हम सभी नमन करते हैं, क्योंकि शिव से सृष्टि का आरंभ है। शिव ही अनादि हैं, अगम हैं, अगोचर हैं। और लोक में यदि आए तो लोक में सहज मानवीय रूप में वे हमें दिखते हैं। वो पहले ऐसे देव हैं जिनका अपना परिवार है, वो पहले ऐसे देव हैं जो गृहस्थ हैं। लेकिन शिव का पूरा जीवन हमारे मनीषियों ने आने वाली सभी पीढ़ी को एक सुंदर संदेश देते हुए यह बताया कि सबसे बड़ा, कि किसी भी द्वंद्व से रहित सह अस्तित्व, जिसको हम कहते हैं को एग्जिस्टेंस सह अस्तित्व का जो सबसे महान विचार है, उसके सबसे बड़े पोषक के रूप में भगवान शिव हमें दिखाई देते हैं। सह अस्तित्व, वे गृहस्थ हैं लेकिन जोगी हैं, वे आशुतोष हैं लेकिन प्रलयंकारी हैं। भगवान शिव, उनका पूरा जीवन, उनका पूरा परिवार, उनका पूरा परिवेश और व्यक्तित्व भी यदि आप देखें तो कहीं ना कहीं आपको ऐसा लगेगा देख करके कि विरोधाभासों से परिपूर्ण एक ऐसा व्यक्तित्व हमारा जीवन भी ऐसा ही है। और शिव का जीवन हमें शिक्षा देता है। जो कुछ भी त्याज्य है उसे त्याजो नहीं, जो कुछ भी भय देता है उससे अभय बनो, उसे स्वीकारो, उसे ग्रहण करो। शिव हलाहल को स्वीकारते हैं। शिव की आराधना के लिए जल ही पर्याप्त है। शिव बेल पत्र सब कुछ स्वीकारते हैं क्योंकि उन्हें आडंबर नहीं चाहिए। शिव की पूजा के लिए प्रतीक में नर्मदा के एक बटिया ही पर्याप्त है, वो शिव का प्रतीक है। शिव के पूरे जीवन में आप देखें, देवों के देव कहे गए हैं, इसीलिए महादेव हैं, लेकिन अवघड़ हैं। पूरा परिवार है लेकिन संन्यासी हैं। परिवार में भी उनके स्वयं शक्ति उनकी अर्धांगिनी है। कहते हैं कि ब्रह्मा ने स्वयं चूंकि संतान उत्पत्ति में असमर्थता थी तो स्वयं अपने अंगूठे से दक्ष का सृजन किया और शिवपुराण में इसका जिक्र आता है और भगवान शिव से अनुरोध किया कि वे सृष्टि की रचना करें। और तब सती दक्ष की पुत्री और बाद में उमा पार्वती, हर प्रकार से उनको जब वो प्राप्त होती हैं जो स्वयं शक्ति की स्वरूपा हैं, तो पूरे विश्व में मुझे लगता है और धीरे-धीरे जिस प्रकार अनुसंधान बढ़ रहा है, विभिन्न संस्कृतियां धीरे-धीरे सनातन संस्कृति की सार्वभौमिक वासुदैविक उपस्थिति को धीरे-धीरे स्वीकार रही हैं, तो शिव की उपस्थिति में पूरे विश्व में अलग-अलग चिन्ह मिलते हैं। और अब कहीं ना कहीं अनेक अब्राहिम जितने भी धर्म हैं उनकी भी उत्पत्ति में कहीं ना कहीं लगता है कि शिव से प्रेरणा मिली है, क्योंकि सनातन के बाद ही बाकी सभी धर्मों का उद्गम हुआ है। शिव का स्वरूप देखें, जो द्वितीया का चंद्रमा है शिव का, कुछ धर्मों का सबसे पवित्र चिन्ह वही। तो शिव अपने आप में अनादि हैं, वो मूल हैं।
अनंत कहे गए हैं इसीलिए। और यहाँ पर एक बहुत सुंदर बात आप कह रहे थे कि दो दिन अब शिव शिव ही करना है। विष्णु जी की कभी और चर्चा होगी, लेकिन शिव का सबसे एक रोचक और सुंदर स्वरूप एक हरिहर भी है, जहाँ पर विष्णु और शिव दोनों की परिकल्पना साथ है। उसी प्रकार जैसे आज जो आपने नैरेटिव सेटिंग की बिल्डिंग की बात बहुत अच्छी आपने कही कि हमें रिक्लेम करनी है कुछ ऐसी आइडियोलॉजीज, कुछ ऐसे भ्रम जो मिथक जो पूरे विश्व में फैला रखे हैं, उसमें से फेमिनिज्म की जब बात होती है तो वहाँ पे शिव का अर्धनारीश्वर स्वरूप सबसे पहले पूरे विश्व में उन धारणाओं को ध्वस्त कर देता है कि हमारे आदिदेव नृत्य, नाट्य, 108 प्रकार के नाट्य, सारी कलाएँ, लास्य और तांडव सभी प्रकार की कलाओं का सृजन करने वाले हैं। ऐसे शिव जो अपने उसी व्यक्तित्व में जहाँ पे परिकल्पना है कि स्त्रैण और पौरुष दोनों समान रूप से विराजमान है, और मुझे लगता है हम सब भी पूर्ण तभी होते हैं जब हमें स्त्री पुरुष दोनों भाव होगा, और होना भी चाहिए क्योंकि सृजन माता पिता मिलकर करते हैं, पुरुष और स्त्री मिलकर सृजन करते हैं। हम जिस शिव की आराधना करते हैं वो भी कहीं ना कहीं संयुक्त रूप से हम शिव, लिंग और योनि दोनों की आराधना करते हैं। शिव और शक्ति, पुरुष और स्त्री दोनों की आराधना हमारे यहाँ समान रूप से है। यदि हम शिव कहते हैं तो उस शिव में शक्ति अपने आप में, अपने रूप में स्वयं समाहित है। शिव की कितनी ही चर्चा हो, कितनी बातें हों, क्योंकि मैं यहाँ पर, मैं जब पढ़ रही थी तो मैंने देखा कि आ, विभिन्न उपनिषदों में, ब्राह्मण में, चाहे वो शतपथ ब्राह्मण हो, आरण्यक ब्राह्मण, सब में जिस जिस प्रकार भगवान शिव के विभिन्न विभिन्न रूप हैं, मुझे तो यही समझ में आया कि जो शिव लोक में हमारे यहाँ बड़ा सुंदर वर्णन है शिव का, उनकी बारात का, उनके पूरे दल का, और उससे समझ में आता है कि समाज जिन जिन को तिरस्कृत करता है, समाज जिन जिन को उपेक्षित करता है, वो सब शिव के गण हैं। और शिव के जीवन से, शिव के परिवार से हम ये सीखें कि कैसे उनकी सहचरी उमा का वाहन व्याघ्र है और नंदी जी सामने बैठे रहते हैं। इसी प्रकार उनके कंठ में वासुकी नाग है, लेकिन उनके पुत्र कार्तिकेय का वाहन मोर है और मोर और नाग की परस्पर शत्रुता जग जाहिर है। दूसरे पुत्र गणेश हैं जिनका कि वाहन मूषक है, पुनः सर्प और मूषक की शत्रुता जग ज़ाहिर है। यदि ये पाँच जीव एक साथ रह सकते हैं, ये पशुपतिनाथ स्वयं बताते हैं अपने जीवन से, हम और आप क्यों नहीं जीवन की विसंगतियों, जीवन के उन सभी असहमतियों के साथ रह करके आगे बढ़ सकते हैं। शिव का परिवार, शिव का जीवन सबसे बड़ा इस बात का प्रमाण है जो हमें सिखाता है कि जीवन में जिसने विष पी लिया वो संसार में अजेय है। जीवन में जिसने भय को, मृत्यु को जीत लिया, वही मृत्युंजय है। जीवन में जिस किसने भी, जो कृष्ण गीता में कहते हैं कि माया मोह में रहते हुए भी वीतरागी है, गृहस्थ होते हुए भी जोगी जैसा भाव है, मोह परिवार को होते हुए भी निर्मोही है, वो शिव होगा। और जीवन का उसका एक ही उद्देश्य हो, कल्याण, क्योंकि शिव का अर्थ ही कल्याण है। और इसलिए शिव राम का भी कल्याण करते हैं और शिव रावण का भी कल्याण करते हैं। शिव का आशीर्वाद पाने में कोई भेद नहीं है। जो आज हम इंक्लूसिव सोसाइटी की बात करते हैं, जो आज हम बात करते हैं टॉलरेंस की, तो शिव का समस्त जीवन, शिव का जो विराट सहज हमारे सामने व्यक्तित्व की जो परिकल्पना हमारे मनीषियों ने रखी, वो एक ऐसे व्यक्तित्व की रखी है जो प्रतिपल अपने जीवन से हमें सिखाता है, हमें शिव होना है। और लोक में मैं इसी बात के साथ समापन करती हूँ, आपके लिए शायद रोचक होगा जाना, जानना कि काशी में शिव से वार्ता करते हैं भक्त, वो एक साधारण मनुज की तरह। अरे उठत ना भोर हो गल, देखा उठा, अरे भोला सूतल बाड़ू का हो, उठ। मतलब are you, why are you still sleeping, get up, can't you see the sun is above all on the horizon. इस तरह से बात करते हैं। वे जब जाते हैं बाबा विश्वनाथ जी के आराधना करने, तो उनसे मित्रवत उनसे बात करके अपनी शिकायत, सब तो हारे कष्ट देहल हो, सारा कष्ट तुम्हारा दिया हुआ है। ये लोक में भी भोलेनाथ उसी स्वरूप में मिलते हैं। आप कोई भी गीत उठा लें तो शिव से सहज वार्ता, एक सहज आत्मीयता, जैसे हमारा कोई सखा है, हमारा अपना है, क्योंकि वे रुद्र हैं, वो अश्रु नहीं देख सकते, वो रुदन नहीं देख सकते, तो हम अपनी बात अपने एक ऐसे आदमी से कह सकें। ऐसे शिव का सबसे सुंदर सहज रूप लोक में मिलता है, जहाँ पर हम उनके लिए गीत गाते हैं, खेले मसाने में होली दिगंबर, खेले मसाने में होली, होली खेले मसाने में, शमशान में होली जो खेले, यानी उत्सव। और ये काशी में वास्तव में शमशान में होली होती है। शिव की पूरी परंपरा काशी में व्याप्त है, दर्शन होते हैं। और सबसे बड़ी बात, काशी गुरुओं की नगरी है और शिव गुरु शिष्य परंपरा के सबसे प्रथम प्रवर्तक हैं। जितनी भी परंपराएं हैं, गुरु शिष्य परंपरा, नाथ परंपरा, जितने भी संप्रदाय हैं, वे सब शिव से ही आरंभ हुए हैं। हम लोग इस प्रकार के गीत गाते हैं। शिव के भगत बाबा गोरखनाथ, जाने अनजाने सारे जगवा में कैली अंजोर, अंजोर बाबा गोरख, बाबा गोरख। इस प्रकार अनंत अनंत व्याख्याएं, अनंत मीमांसाएं बाबा पर की जा सकती हैं और हम उन सब अलग-अलग आयामों को सुन करके उसका आनंद लेंगे। मुझे बहुत प्रसन्नता है कि आज कश्मीर से लेकर के पूर्वोत्तर भारत, पूरा जो एक भारत श्रेष्ठ भारत है, हमारी सनातन संस्कृति के आधार भगवान शिव किस प्रकार भौगोलिक, आपने जैसे कहा भौगोलिक के बाद तात्विक विमर्श पर हम सभी लाभान्वित होंगे। जो लोग भी इसको ऑनलाइन सुन रहे हैं उनसे मेरी अनुरोध है कि कृपा इसको करके इसको शेयर करें अधिकाधिक, क्योंकि ये दुर्लभ ज्ञान है जो आपको घर बैठे मिल रहा है। अपने आत्मियों को जिनको कि शायद जानकारी ना हो, मैंने बैठे बैठे पांच लोगों को अभी साझा किया है। कृपा करके लिंक भी ऐसे लोगों को कि अब दुनिया थोड़ी आजकल समय कम मिलता है लोगों को शायद पोस्टर भी देखने का, लेकिन ऐसा नहीं कि ऐसी उनको जानकारी मिले तो वो इससे वंचित रहना चाहें। ऐसे लोगों तक हम इस ज्ञान को सुलभ कराएं। पुनः बहुत बहुत बधाई INDICA को और भारत अध्ययन केंद्र को। और एक विशेष शब्द अमित पांडे जी के लिए अवश्य कहना चाहूंगी, बड़े उत्साह के साथ इस आयोजन से जुड़े हैं। हम सबकी मेहनत सफल हो। बाबा विश्वनाथ जी का, भगवान शिव का हम सबको आशीष प्राप्त हो। जय हिंद, वंदे मातरम।